दोस्तो आज हम बहुत ही important चीज आपको बतान जा रहे हैं जूतों में मिलने वाली यह चोटी सी एक चीज है जिसे हम हमेशा फेक देते हैं उसका प्रियोग क्या है यह अच्छली शिलिका जेल होता है और दोस्तों यह बहुत ही काम की चीज है शायद आपको पता नहीं है इसलिए आप इसे फेक देते हैं इन शिलिका जेल को नेक्स टाइम से जब भी आपको मिले आप इसे फेक किये मत इसे आप जमा कीजिए सबको आप एक एर टाइट बॉ वहारे पास आठिफिशल जोलिडी है जोकी समय के साथ दीष्चली काली पर जाते हैं यूज सकते काली जाती हैं काई बार पसीनिय से कई बार हवा से उक्सिताइज हो उपकर तो इनमें आप सिलिका जेल लांकर स्टोर्टर कर सकते हैं पानी और गिला हो जाता है जिसके कारण से पानी के वहां काम करना बंध हो जाता है ये बहुत अपहुंद प्रोब्लम है दोस्तों तो इसके लिए आप ये उपाई है सिलिका जेल के साथ रख दीजिए उसके सारे पार्ट्स बैट्री सब अलग कर दीजिए और इसे 24 गंटे के लिए छोड़ दीजिए आपको मोबाइल ठीक हो जाएगा हमारे पुरानी यादे फोटोग्राफ से जीडिव होती है आजकल तो लोग देक्स्टबप पर रखते है तर फोटोग्राफ का तो अपना अलगी महत्μα है यह photograph कई बार आप देखेंगे पुराने होने के बाद चिपकने लगते हैं तो जब यह चिपकने लगे तो इन्हें हम कैसे store करें और चिपक के यह खराब हो जाते हैं तो एक airtight container में यह सारे पुराने photographs रखिए और साथ में silica gel डालके आप उसे बंद करके store कर सकते हैं कई बार हमारे महंगे जूते बारिश में गीले हो जाते हैं या पानी में पाव डालने के कारण जब हम भ्यान नहीं देते तो वह गीले हो जाते हैं इन्हें भी हम leather shoes को इसी तरह किसी भी box में silica gel के साथ रख सकते हैं जिससे यह खराब नहीं होंगे जिसके कारण कई बार जो हम बहुत दिन तक कोई चमच यूज नहीं करते या कोई भी यूटेंसिल यूज नहीं करते तो उनमें जंग लग जाते हैं तो उसमें भी आप silica gel डालकर store कर सकते हैं कई बार चिप्स और बिसकेट हम खाते हैं पर पूरा नहीं खाते और आधा खापाते हैं और उसके बार जब इसे box में बंद करके रखते हैं तो वह same जाते हैं और फिर वह waste हो जाते हैं तो उनको भी हम इसी तरह store कर सकते हैं जब आप किसी भी चिप्स का पैकेट लें उसे आधा यूज करें तो उसमें इस तरह silica gel लगाकर उसे seal कर दीजिए और अगर आप बिसकेट रख रहे हैं किसी डब्बे में तो उसमें भी आप silica gel डालकर store करें तो आपका बिसकेट खड़ाब नहीं होगा और आप उसे बह जिल डालकर store कर सकते हैं वह खड़ाब नहीं होगा नमक जब कई बार हमारे बारिश की वज़े में आप देखते हैं कि वह बश्यर एब्जॉब करके वह आप अगर उसे निकालना चाहते हैं तो एकदम गीला हो जाता है वह निकलता नहीं तो उसे भी आप silica gel उसके दा जब आप नहीं खर दोगे या कई बार क्रोकडी सेट्स खर दोगे उसमें भी बिलता है इसलिए आप यह में सोचिए कि आप इसे खाने पीने की चीजों में यूज नहीं कर सकते हैं तो आप इसे बेदरक यूज कीजिए तो आईए हम आगी का प्रियोग देखते हैं silica gel को करने के लिए भी हम यूज कर सते कई बार हम जो ट्रावल करना होता है हमारा कोई प्रूप नहीं होते तो वह हमारे बहुत चिंता की बात होती है तो उसे भी एक पॉलतिम में रखिए उसमें आप इसलिका जल तालिये और उसे अराम से अपने लगज के साथ पैक किजिए ज या बैशीट रखते हैं तो बारिश की समय में कई बार आप देखते हैं अगर कोई बैशीट आपने बहुत दिनों से यूज नहीं किया हो या बहुत बार बहुत दिनों से कपड़े आपने यूज नहीं किया हो या पसीने वाले कपड़े आपने बिना ध्यान दिये बिना आपने रख दिया हो तो इसमें से फंगस पैदा हो जाता है या फिर एक स्मेल आने लगता है तो इसके लिए भी आप सिलिका जेल यूज कर सकते हैं आपने वाड़ोप में इसे डाल के रखिए नैप्थिलिन बॉल का ये काम करेगा और ये बहुत ही अच्छे से आपका सारा म कोई भी स्मेल या फिर फंगस नहीं रहेगा नप्तियम बॉल से तो फिट भी कप्रों में आपको नप्ति आप डूल की डाइगी पर इसमें से कुछ भी कोई भी स्मेल नहीं आने वाला तो आप इसे अराम से अपने कपरों को स्टोड करने में यूस कर सकते हैं तो आपके हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा, अगर पसंद आता है तो इससे लाइक कीजिये, अगर यह आपको यूसफल लगता है तो लोगों की तर्ष शेर कीजिये, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही useful information के लिए और बेल आइकन के टैब जरूर कीजिए ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो डाले तो आपको notification मिलती रहे धन्यवाद